पिज़्ज़ा हट और डोमिनोज़ की stuffed garlic bread भी इस garlic bread के आगे फेल हैं। आज हम बनाएँगे इसे घर पर। उसके लिए लेंगे डेढ़ कप मैदा, उसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी पाउडर चीनी। फिर हम डालेंगे इसके अंदर हाफ़ टी स्पून बेकिंग पाउडर और उसका भी half one eight teaspoon baking soda, थोड़ा सा ऑयल और खट्टी खट्टी दही और उससे हम आटा लगाएँगे। अगर आपके पास खट्टी दही नहीं है तो फ्रिज से निकाल कर आप दही को थोड़ी देर के लिए बाहर रखना, वो खट्टी हो जाएगी। और इसको पाँच सात मिनट तक अच्छे से गूंदेंगे। ये आपको गूंदते टाइम चिपचिपा ज़रूर लगेगा, पर इसको फिर भी हमें ऐसे ही गूंदना है और फिर दो चार मिनट बाद हम लगा लेंगे हाथों पे ऑयल और इसको फिर गूंदेंगे। इसको अच्छे से मसल मसल कर गूंद देंगे। पाँच सात मिनट में ही आपका आटा बनकर बिल्कुल रेडी हो जाएगा। हम रखेंगे इस पे गीला कपड़ा और कम से कम आधे घंटे के लिए इसको रख देंगे साइड पे। आधे घंटे बाद हम आटा फिर चेक करेंगे और आपको फिर इसमें बहुत सारा खिंचाव दिखेगा। It means इसका ग्लूटेन डेवलप हो चुका है। हम इसको दो मिनट के लिए और अच्छे से मसलेंगे और फिर इसके बनाएँगे हम छोटी छोटी लोइयाँ। अब लोइयों को बना के हम कर देंगे साइड पे और फिर इसको एक एक करके बेलेंगे। अब मैंने थोड़ा सा मैदा इसके ऊपर पहले छिड़क दिया ताकि मैं बेलते टाइम पे ये इसके ऊपर चिपके ना, और मैंने इसको गोल गोल अच्छे से बेल दिया। अच्छे से गोल बेलने के बाद मैंने इसके ऊपर लगाई पिज़्ज़ा पास्ता सॉस। आप इस पर टोमेटो केचप भी लगा सकते हैं, पर पिज़्ज़ा पास्ता सॉस से इसका फ्लेवर और टेस्ट बिल्कुल बाज़ार वाला आएगा। फिर अपनी मनपसंद सब्जियाँ जो भी हों आप इसमें डाल लेना। मैंने इसमें कॉर्न्स और थोड़े से कैरेट का यूज़ किया है। ऊपर से डाल दी मैंने थोड़ी सी शिमला मिर्च, ऊपर डाला मैंने सॉल्ट, चिली फ्लेक्स और ब्लैक पेपर। इसको कवर करने के बाद मैंने इसमें बहुत सारा डाल दिया चीज़, क्योंकि हम ये stuffed चीज़ garlic breads बना रहे हैं। इसको बंद करने के बाद मैंने इसमें छोटे छोटे लगा दिए कट्स ऐसे। एक अलग पैन में मैंने लिया थोड़ा सा अमूल बटर, उसमें डाली चॉप्ड गार्लिक, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो, और इसको मैंने डाल दिया इसके ऊपर। आप इसको ब्रश की हेल्प से भी रख सकते हैं। बस मैंने 180 डिग्री पे 15 मिनट के लिए इसको कर दिया बेक। अब हमारी stuffed garlic breads बनकर बिल्कुल रेडी हैं। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इसको ट्राई करना बिल्कुल मत भूलना।